इस वक्त की बड़ी खबर है मैनपुरी से, जहां पर 3 अंतर्राज्यीय लुटेरों को किया गया गिरफ्तार। आरोपियों से भारी संख्या में फर्जी कार्ड बरामद किए गए। पुलिस और प्रेस की फर्जी कार्ड बरामद किए गए। भारी तादाद में लूटा हुआ माल भी बरामद। आरोपियों पर एक दर्जन से अधिक मुकदमे दर्ज हैं। शहर कोतवाली पुलिस और स्वाट टीम ने किया गिरफ्तार। बता दें कि बड़ी खबर मैनपुरी से, जब पुलिस ने ईरानी गैंग का किया पर्दाफाश और 3 अंतर्राज्यीय लुटेरों को किया गिरफ्तार।
इन घटनाओं को खारिज किया है।
देखिए, 13 मई को शहर मैनपुरी से एक रिटायर्ड शिक्षक हैं, उनके साथ एक टप्पेबाजी की घटना हुई थी जिसमें मुकदमा पंजीकृत हुआ था थाना कोतवाली में, और इसमें स्वाट सर्विलांस और कोतवाली की टीम गठित की गई थी, जिससे संबंधित 3 अभियुक्तों को आज इसमें गिरफ्तार किया गया है। इसमें एक मोहम्मद सैयद है और एक मोहम्मद अली है, जो दोनों भोपाल के रहने वाले हैं, और एक हैदर जब्बार जाफरी है, ये महाराष्ट्र का रहने वाला है। ये मूलतः ईरानी गैंग है और जो इनकी मोडस ऑपरेंडी है वो ये कहीं पर जा कर के और जैसे चलते हुए लोगों को टारगेट करते हैं और देखते हैं कि इसने कुछ सोना चांदी पहना हुआ है, कोई ज्वेलरी है, तो उसको रोकते हैं और रोकने के बाद ये आगे पुलिस वाला बनते हैं या कोई प्रेस का या कोई सीबीआई का अधिकारी बन के और कुछ उनको गुमराह करते हैं कि आगे चेकिंग हो रही है और आप अपना जो ज्वेलरी रखे हो उसको अपने जेब में रख लो, अपनी गाड़ी की डिग्गी में रख लो। तो ये हमारे यहाँ जो घटना हुई थी, इन्होंने पुलिस वाला बन करके और कहा था कि आगे खून हो गया है और चेकिंग हो रही है, अपनी ज्वेलरी को डिग्गी में रख लो। तो इनका खुद का आदमी वहाँ आता है और वो विश्वास दिलाने के लिए इसी तरह की एक डेमो दिखा करते हैं और दूसरे आदमी को विश्वास हो जाता है इससे कि इसको रख लेना चाहिए। तो उन्होंने रख लिया था और इसके बाद फिर उसको बदल करके वो इन्होंने ठगी कर ली थी। तो ये एक अच्छा गैंग पकड़ा गया है और ये ईरानी गैंग है और ये अभी तक जो जानकारी मिली है वो लगभग 5-6 जनपदों में इसी समय इन्होंने घटना किया है, जिसमें से उन्नाव, शाहजहाँपुर, मुरादाबाद, बनारस में इन्होंने घटनाएं की हैं। इनका बहुत बड़ा आपराधिक इतिहास है और अभी तक ये मोहम्मद सैयद के 15 मुकदमे जो हमारे रिकॉर्ड में हैं, इसमें ज़्यादातर मुकदमे यूपी के हैं, कई मुकदमे इनके बम्बई के भी मिले हैं। और इसी तरह एक जो रहमत सैफुल्लाह है, ये भी इसमें फरार चल रहा है, इसकी भी शीघ्र गिरफ्तारी की जाएगी। तो जो इनसे सामान बरामद हुआ है उसमें जो शिक्षक के द्वारा जो टप्पेबाजी में सामान इनके द्वारा लिया गया था वो बरामद हुआ है। और इसके अलावा इनकी जो मोटरसाइकिल है उसमें इन्होंने नंबर प्लेट बदला हुआ था, वो बरामद हुई है। इनके फर्जी पहचान पत्र जो पुलिस वाले बनते थे या क्राइम ब्रांच या प्रेस के कर्मी बनते थे, तो उससे संबंधित इनके I card बरामद हुए हैं। तो ये एक बड़ी कामयाबी है जो हमारे शॉर्ट और सर्विलांस और पुलिस ने मिलकर।